हेलो स्टूडेंट, आज जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा kothari aayog। देखिए kothari aayog, ये जो kothari aayog है, आयोग, इसे हम राष्ट्रीय शिक्षा आयोग भी कहते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा आयोग, शिक्षा आयोग, आयोग ये 1964 से लेकर के 1966, 66 एक्चुअली में <clears throat> 1964 ये मैंने इसलिए लिखा चूंकि भारत सरकार ने डॉक्टर, इनका पूरा नाम है, भारत सरकार ने डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी को, दौलत सिंह जो कोठारी हैं इनका पूरा नाम है ये, कोठारी को जो स्कूली शिक्षा है, स्कूली जो शिक्षा है को नया आयाम देने के लिए, नया आयाम, देखिए नया आयाम से तात्पर्य होता है उसे नया आकार दिया जाए, उसे नई दिशा दी जाए देने के लिए यहां पर 14 जुलाई, जुलाई 1964 को अपॉइंट किया था और <clears throat> इसने 29 जून, जून 1966 को, 66 को अपनी रिपोर्ट दी थी। रिपोर्ट तो यहां ध्यान रखना है, इसे जो अपॉइंट किया गया था, इसे नियुक्त जो किया गया, चूंकि आपके एग्जाम में ईयर के साथ साथ डेट भी पूछ सकता है, तो <clears throat> डेट जब अपॉइंट किया जा रहा है तो 14 जुलाई है और जब ये अपनी रिपोर्ट दे रहे हैं भारत सरकार को तो 29 जून 1966 को इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी। तो <clears throat> चूंकि ये जो कमीशन बना था ये डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में बना था, तो इसलिए इसे हम kothari aayog भी कहते हैं। kothari aayog, आयोग भी इसे कहा जाता है। अब यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जब डॉक्टर <clears throat> दौलत सिंह कोठारी को <clears throat> की अध्यक्षता में आयोग बना, उस समय इनके पास कौन सा दायित्व था? तो देखिए ध्यान रखना है, ये दौलत सिंह कोठारी उस समय यूजीसी के अध्यक्ष थे, के अध्यक्ष थे। यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, यानी इसे हिंदी में कहते हैं विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। वैसे इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, चूंकि जो आपका स्क्रीन का जो एग्जाम है उसी को ध्यान में रखते हुए ये टॉपिक तैयार किया जा रहा है आप लोगों के लिए, तो उसमें जितने भी क्वेश्चन बनेंगे इस क्लास के बाद में मैं ये सारे क्वेश्चन स्क्रीन पे आपके सामने डिस्कस भी करूंगा। देखिए ये पहला आयोग बना है, पह-, पहला आयोग जिसने सामाजिक बदलावों को, जो सामाजिक बदलाव हैं, बदलावों को, बदलावों को ध्यान में रखते हुए, ध्यान में रखते हुए अपनी सिफारिश दी थी, सिफारिश। तो ये ध्यान रखना है, इन्होंने जो अपनी रिकमेंडेशन दी है, जो सामाजिक बदलाव हो रहे हैं उसको ध्यान में रखते हुए ही ये अपनी अनुशंसा कर रहे हैं।
आगे बढ़ते हैं। <clears throat> देखिए, इन्होंने जो अपनी रिपोर्ट दी, इस रिपोर्ट में रिपोर्ट में 23 यानी तेईस तेईस अनुशंसाएं थी। अनुशंसा अनुशंसा से तात्पर्य यानी तेईस बातों को ध्यान में रखते हुए अपनी इन्होंने सिफारिश की, सिफारिश या संस्तुति भी कह सकते हैं, संस्तुति संस्तुति। देखिए, जो kothari aayog है, kothari aayog, आप लोगों से पूछा जाएगा कि जो kothari aayog है इसमें कुल कितने सदस्य थे, तो ध्यान रखना है इसमें 17 सदस्य हैं, 17 सदस्य। तो अभी मैंने आपसे <clears throat> यहां पर डिस्कस किया कि इसने 23 अपनी संस्तुतियां दी थी और उन 23 संस्तुतियों में जो महत्वपूर्ण है अब हम उस पर चर्चा करेंगे। देखिए, <clears throat> इन्होंने प्राथमिक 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 शिक्षा, इसके साथ साथ इन्होंने माध्यमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा और जो विश्वविद्यालय स्तर की शिक्षा है, शिक्षा शिक्षा पर अपने महत्वपूर्ण सुझाव दिए, सुझाव। तो देखिए यहां पर आप एक चीज देखिए, <clears throat> ये कमीशन मात्र एक ऐसा कमीशन है जिसने प्राथमिक शिक्षा को भी टारगेट किया है, माध्यमिक शिक्षा को भी टारगेट किया है और विश्वविद्यालय शिक्षा को भी टारगेट किया है। अगर हम डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग की बात करते हैं, उन्होंने विश्वविद्यालय, जिसे हम विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग भी कहते हैं, उन्होंने केवल उच्च शिक्षा को आधार बनाते हुए अपनी सिफारिश दी। अगर हम मुदालियर आयोग की बात करते हैं तो मुदालियर आयोग ने केवल माध्यमिक शिक्षा को टारगेट किया था। लेकिन राष्ट्रीय शिक्षा आयोग जो है, ये जो kothari aayog के नाम से जाना जाता है, इन्होंने जो तीनों स्तर की शिक्षा है तीनों पे अपनी सिफारिश दी है। तो पहली इनकी विशेषता ये है। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, इन्होंने समान पाठ्यक्रम के जरिए, समान जो पाठ्यक्रम है, पाठ्यक्रम के जरिए जरिए इन्होंने जो बालक हैं और बालिकाएं हैं, बालिकाएं बालिकाओं के लिए के लिए समान विषय, यहां समान विषय जैसे गणित गणित, विज्ञान विज्ञान की शिक्षा देने की सिफारिश की, कि शिक्षा देने की सिफारिश की, की सिफारिश। यानी यहां पर बालक और बालिका दोनों के लिए समान शिक्षा होनी चाहिए। देखिए, ये जो समान पाठ्यक्रम की अनुशंसा कर रहे हैं, ये अनुशंसा, अनुशंसा, ये अनुशंसा ही बालिकाओं को, बालिकाओं को समान अवसर प्रदान करेगी, समान अवसर प्रदान करेगी। तो यहां ये ध्यान रखना है।
कि विकास सर्वांगीण होना चाहिए, चाहे उसमें बालक हो या बालिका। इसके साथ साथ यहां पर यह कह रहे हैं कि जो माध्यमिक शिक्षा है, जो माध्यमिक शिक्षा है, शिक्षा में पच्चीस प्रतिशत जो माध्यमिक शिक्षा के जो स्कूल हैं वो पच्चीस प्रतिशत स्कूल व्यवसायिक शिक्षा में, व्यवसायिक शिक्षा में परिवर्तित किए जाएं, शिक्षा में परिवर्तित किए जाएं, परिवर्तित किए जाएं। इसके साथ साथ ये कह रहे हैं कि जो प्राथमिक शिक्षा है, प्राथमिक शिक्षा, ये प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दी जाए, मातृभाषा में दी जाए। एक्चुअली में मातृभाषा में यदि प्राथमिक शिक्षा दी जाती है तो वहां पर छात्रों के लिए जो छोटे बच्चे होते हैं शिक्षा को समझना आसान हो जाता है। फिर ये कह रहे हैं कि जो पूर्व प्राथमिक शिक्षा है, पूर्व जो प्राथमिक शिक्षा है, प्राथमिक शिक्षा, शिक्षा ये एक से शिक्षा ये एक वर्ष से तीन वर्ष, तीन वर्ष तक की होनी चाहिए, तक की होनी चाहिए। तो ये महत्वपूर्ण जो तथ्य है ये ध्यान रखना है कि जो अपनी इस अनुशंसा दे रहे हैं इसमें कौन-कौन से पॉइंट हैं। एग्जाम में यही पूछे जाते हैं, तीन पॉइंट सही दे दिए जाएंगे और चौथा आपको गलत दिया जाएगा और आपसे कहा जाएगा कि निम्न में कौन गलत है। तो पूर्व प्राथमिक शिक्षा का मतलब होता है यहां पर कि जो पहली क्लास होती है, पहली क्लास से जो पहले फर्स्ट क्लास में जब स्टूडेंट एडमिशन लेता है तो उससे पहले जो स्कूल में भेज देते हैं, जिसे आज हम कहते हैं एलकेजी, यूकेजी, नर्सरी कहते हैं। तो कह रहे हैं ये एक से तीन वर्ष की होनी चाहिए। तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा जो है वो एक से तीन वर्ष की होनी चाहिए। ये kothari aayog ki sifarish थी। फिर वो कहा, कह रहा है कि <clears throat> जो बालक है, बालक, बालक पहली कक्षा में, पहली कक्षा में जो प्रवेश करे, प्रवेश ये सिक्स ईयर, आफ्टर सिक्स ईयर यानी जब छह साल का हो जाए उसके बाद ही उसे पहली कक्षा में प्रवेश दिलाना होगा। फिर वो कह रहा है कि जो पहली सार्वजनिक परीक्षा होगी, पहली जो सार्वजनिक परीक्षा होगी, सार्वजनिक परीक्षा, परीक्षा ये दस वर्षों की, दस वर्षों की शिक्षा पूर्ण होने के बाद होनी चाहिए, शिक्षा पूर्ण होने के बाद हो जो पहली सार्वजनिक शिक्षा है। फिर वो कह रहा है कि जो विषयों का विभाजन होता है, विषयों का विभाजन का विभाजन, विभाजन बेसिकली ये नाइन्थ में होता था पहले। नाइन्थ में क्या होता था, कुछ स्टूडेंट ऐसे थे जो आर्ट साइड लेते थे, कुछ साइंस स्ट्रीम लेते थे, है ना। अब वैसे चेंज हो गया है। तो इसमें यहाँ रिकमेंडेशन की जा रही है कि जो विषयों का विभाजन है वो नाइन्थ के समय नहीं, के समय नहीं बल्कि वो टेंथ पास होने के बाद होना चाहिए, टेंथ पास होने के बाद होना चाहिए।
फिर वो यहां पर यह भी रिकमेंडेशन कर रहा है कि जो स्नातक, जो स्नातक है, स्नातक की जो शिक्षा है, शिक्षा ये तीन वर्ष की होनी चाहिए, ग्रेजुएशन एंड पीजी, पीजी यानी परास्नातक ये टू ईयर का होना चाहिए, टू ईयर का, एंड जो रिसर्च है, शोध, शोध ये भी टू ईयर का होना चाहिए, दो साल का होना चाहिए। जो शिक्षकगण हैं, शिक्षकगण उसके लिए भी यहाँ रिकमेंडेशन की जा रही है, जो शिक्षक हैं, शिक्षक इनकी सामाजिक, सामाजिक, आर्थिक, आर्थिक, सामाजिक, आर्थिक और व्यवसायिक, व्यवसायिक, व्यवसायिक स्थिति सुधारने की भी सिफारिश की है, स्थिति सुधारने की सिफारिश की है, सुधारने की सिफारिश की है, सिफारिश, सिफारिश की। देखिए इस kothari aayog की एक महत्वपूर्ण विशेषता कॉमन स्कूल सिस्टम लागू करने की रिकमेंडेशन की थी। अब हम लेकर चलते हैं यहां पर कि कॉमन स्कूल सिस्टम क्या होता है। कॉमन स्कूल सिस्टम, सिस्टम ये रिकमेंड कर रहा है कि कॉमन स्कूल सिस्टम लागू होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि वो कौन सा आयोग था जिसने कॉमन स्कूल सिस्टम लागू करने की सिफारिश की थी। तो देखिए कॉमन स्कूल सिस्टम में वो रिकमेंड कर रहा है कि सभी वर्गों के लोगों को, जितने भी वर्ग हैं सभी वर्गों के लोगों को समान शिक्षा, समान शिक्षा होनी चाहिए, इनके लिए समान शिक्षा होनी चाहिए, सभी वर्गों के लिए समान शिक्षा। यदि ऐसा नहीं हुआ तो उच्च वर्गों के जो लोग हैं वो सरकारी स्कूलों को छोड़ देंगे और प्राइवेट स्कूलों की ओर दौड़ेंगे। तो ऐसे में जो शिक्षा प्रणाली है हमारी, ये बिल्कुल छिन्न-भिन्न हो जाएगी। तो देखिए वर्तमान में हम देखते भी हैं जो उच्च वर्ग के लोग हैं जिनके पास पैसा ज्यादा होता है वो कॉन्वेंट स्कूल में अपने बच्चों को पढ़वाते हैं और जो गरीब तबका है वो सरकारी स्कूलों में। तो यहाँ पर क्या होता है, उनका जो लेवल है उसमें हम बहुत ही फासला देख रहे हैं। यदि कॉमन स्कूल सिस्टम हो, यानी जो फैसिलिटी प्राइवेट स्कूलों में है यदि वही सरकार के स्कूलों में हो, तो जितने भी छात्र हैं वो सब एक ही श्रेणी के होंगे। तो यहाँ पर देखिए कॉमन स्कूल सिस्टम, इसको आपको बहुत ध्यान से देखना होगा। अब स्कूलों के फाइनेंस की व्यवस्था यानी वित्त संबंधी जो सिफारिश की है स्कूलों के लिए, अब हम उस पर चर्चा करेंगे। देखिए वित्त संबंधी सिफारिश, वित्त संबंधी सिफारिश जो kothari aayog कर रहा है, kothari aayog कहता है कि जो केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार सरकार अपनी आय का, आय का सिक्स परसेंट एजुकेशन पर इन्वेस्ट करें, यानी शिक्षा पर निवेश करें। तो ये ध्यान रखना है कितने परसेंट की रिकमेंडेशन की जा रही है, सिक्स परसेंट। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके साथ साथ जो स्टेट गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट भी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा पर निवेश करे, निवेश करे। इसके साथ साथ ये कहा जा रहा है कि यहां पर व्यवसायिक शिक्षा पर जोर दिया जाए, व्यवसायिक जो शिक्षा है शिक्षा पर जोर दिया जाए या बल दिया जाए। चूंकि व्यवसायिक शिक्षा पर यदि बल दिया जाएगा तो ऐसे में जो हमारा रोज राजकोष है, राजकोष यानी ट्रेजरी जो है, इसको बढ़ावा मिलेगा, बढ़ावा। देखिए सरकार तीन प्रकार की होती है स्टूडेंट्स, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में मैं डिस्कस भी आप लोगों के साथ करूंगा। एक सेंटर गवर्नमेंट होती है और एक स्टेट गवर्नमेंट होती है, एक होती है लोकल गवर्नमेंट जिसे स्थानीय सरकार कहते हैं, यानी लोकल गवर्नमेंट, लोकल गवर्नमेंट। इस लोकल गवर्नमेंट ये दो तरीके की होती है। इसमें जो गांव के अंदर आप देखते हैं ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत, और नगरों में होती है नगर पालिका, नगर पालिका। तो यहां पर यह भी रिकमेंड की जा रही है कि जो ग्राम पंचायत हैं, ग्राम पंचायत, इनको भी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, देने के लिए ये शिक्षा पर वित्त यानी फाइनेंस, फाइनेंस यानी वित्त इन्वेस्ट करें, खर्च करें, इनको भी बाध्य किया जाना चाहिए। और नगर पालिका चूंकि नगरों में होती है तो नगरों के छात्रों के विकास के लिए ये जो नगर पालिका है ये भी शिक्षा पर निवेश करे, शिक्षा पर निवेश। तो देखिए हमारी जो सरकार है, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और जो स्थानीय सरकार, उसमें सभी का योगदान होना चाहिए, ये भी इसने रिकमेंडेशन की। अब हम यहां पर बात करते हैं kothari aayog की जो मूल्यांकन संबंधी जो सिफारिशें हैं वो क्या हैं। मूल्यांकन, मूल्यांकन संबंधी सिफारिशें, मूल्यांकन, ये जो मूल्यांकन संबंधी सिफारिश है, सिफारिश, सिफारिश, देखिए इसमें कह रहा है, इसमें जो रिकमेंड की जा रही है इसमें कहा जा गया है यहां पर कि जो वस्तुनिष्ठ, वस्तुनिष्ठ, वस्तुनिष्ठ का मतलब होता है एमसीक्यू, मल्टी चॉइस जो क्वेश्चन होते हैं, मल्टी चॉइस क्वेश्चन, इन पर बल दिया जाए, पर बल दिया जाए, यानी इनको ज्यादा फोकस किया जाए। फिर वो कह रहा है कि जो बोर्ड के एग्जाम होते हैं, बोर्ड एग्जाम, जो बोर्ड के एग्जाम होते हैं, इसमें जो बच्चों का मूल्यांकन हो वो अंकों के स्थान पर, अंकों के स्थान पर, स्थान पर यहां सांकेतिक होना चाहिए, सांकेतिक, सांकेतिक। देखिए सांकेतिक से तात्पर्य यहां पर ग्रेड, ग्रेड सिस्टम को, सिस्टम को फोकस किया जा रहा है।
<clears throat> देखिए आज हम देखते हैं कि छोटे बच्चों का जो रिजल्ट आता है, कोई ए ग्रेड मिलता है, किसी को बी मिलता है, किसी को सी मिलता है, ठीक है। इस तरीके से मूल्यांकन होना चाहिए। फिर वो कह रहा है कि जो माध्यमिक स्कूल हैं, माध्यमिक स्कूल, जो माध्यमिक स्कूल हैं, इनके लिए रिकमेंड किया जा रहा है कि इनके लिए ओरल या मौखिक परीक्षा भी होनी चाहिए, इनके लिए मौखिक परीक्षा होनी चाहिए। एक्चुअली में मौखिक परीक्षा क्यों होनी चाहिए? हम देखते हैं कि जब प्रैक्टिकल होता है तो उसमें प्रैक्टिकल में वाइवा होता है। वाइवा क्या है? एक मौखिक परीक्षा होती है। तो इससे हमारे व्यक्तित्व का निर्माण होता है। आप जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी को टीचर ही बनना है और टीचर की एक महत्वपूर्ण विशेषता होती है प्रेजेंटेशन, वे ऑफ टॉकिंग, है ना, जो हमारी पर्सनालिटी यानी व्यक्तित्व का सबसे मेन गुण होता है और वो तभी डेवलप होती है जब हम मौखिक यानी और एग्जाम देते हैं। तो ये मूल्यांकन संबंधी सिफारिशें थी। अब यहाँ पर विश्वविद्यालय स्तर की जो शिक्षा है उस पर भी हम चर्चा करेंगे। देखिए विश्वविद्यालय स्तर की जो शिक्षा है, विश्वविद्यालय विद्यालय स्तर की जो शिक्षा है, इसके लिए भी रिकमेंड की जा रही है। वो कह रहा है, कह रहा है यहाँ पर जो kothari aayog की सिफारिशें हैं, वो कहा जा रहा है यहाँ पर ये जो यूजीसी है, यूजीसी यानी अब एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि यूजीसी का गठन जो किया गया था वो किस कमीशन की सिफारिश पर किया गया था। तो देखिए मैं आपको बता भी चुका हूं कि राधा कृष्ण आयोग, ठीक है। तो देखिए यहां पर यूजीसी के जो सदस्य होंगे, सदस्य पहली सिफारिश है कि इसके वन थर्ड सदस्य विश्वविद्यालयों से आने चाहिए, विश्वविद्यालयों से आने चाहिए चाहिए। फिर वो कह रहा है कि जो हायर एजुकेशन होती है यानी उच्च स्तर की शिक्षा, उच्च स्तर की जो शिक्षा है, शिक्षा शिक्षा, इस पर अधिक से अधिक, इस पर अधिक से अधिक अधिक सरकार को इसमें आर्थिक सहायता करनी चाहिए, आर्थिक सहायता। यानी जो स्टूडेंट हायर एजुकेशन ले रहे हैं तो उनके लिए सरकार उसमें आर्थिक सहायता करे, चाहे वो छात्रवृत्ति के रूप में करे या उनका फी कम कर करे आदि आदि। फिर वो कह रहा है यहां पर <clears throat> देखिए कि जो भी विश्वविद्यालय बनाए जाएं, जो भी विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी बनाई जाएं, बनाई जाएं, बनाई जाएं, ये यूजीसी की इसमें अनुमति लेना कंपलसरी हो, यानी यूजीसी की अनुमति से ही विश्वविद्यालय बनाए जाएं। और विश्वविद्यालय तभी बनाए जाएं, तभी बनाए जाएं, बनाए जाएं, यानी उसी कंडीशन में बनाए जाएं यदि आवश्यकता हो, यदि आवश्यकता हो, आवश्यकता हो। देखिए वर्तमान में हम देखते हैं अनलिमिटेड यूनिवर्सिटी बन गई। एक दौर ऐसा था, लेकिन यूजीसी ने अब उस पर कुछ बैन भी लगाया है। कितने बीएड कॉलेज खुले, लोगों ने अपने घरों में यूनिवर्सिटी बनानी शुरू कर दी, है ना। तो उससे क्या होता है, शिक्षा का स्तर गिर जाता है। तो यहाँ पर kothari aayog रिकमेंड भी कर रहा है कि यूनिवर्सिटी तभी बनाने की सरकार परमिशन दे यदि उसकी आवश्यकता हो। तो देखिए ये टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब इससे संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे अब मैं आपके साथ वो डिस्कस करूंगा। कोठारी आयोग से संबंधित जो क्वेश्चन है, देखिए अब हम उनको डिस्कस करते हैं। आपको स्टूडेंट्स ये आइडिया भी लग जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में कह रहा है कि kothari aayog जब बना तो उस समय डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी इनका पूरा नाम है, वे इस समय किस पद पर थे? तो ध्यान रखना है जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है वो उस समय इसके अध्यक्ष थे। आपको कंफ्यूज करने के लिए यूजीसी के कुलपति भी एक विकल्प दिया गया है, बट ये गलत है। क्वेश्चन नंबर सेकंड कहता है कि kothari aayog का अन्य नाम क्या है। जैसे राधाकृष्ण आयोग है, उसका दूसरा जो नाम है <clears throat> वो विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग है। इसी तरीके से मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि मुदालियर आयोग, उसका दूसरा नाम है माध्यमिक शिक्षा आयोग, और kothari aayog का जो अन्य नाम है वो है राष्ट्रीय शिक्षा आयोग। अब हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में कह रहा है कि किस आयोग ने कॉमन स्कूल सिस्टम लागू करने की सिफारिश की थी। देखिए मैंने अभी आपके साथ डिस्कस भी किया है कि कॉमन स्कूल सिस्टम, इसमें ये <clears throat> व्यवस्था होती है कि सभी वर्गों के लोग एक ही एक ही तरीके की पढ़ाई करें, एक ही स्कूल में पढ़ाई करें, अन्यथा उच्च वर्गों के लोग हैं वो सरकारी स्कूलों को छोड़ देंगे और प्राइवेट स्कूलों की ओर जाएंगे और पूरी शिक्षा प्रणाली छिन्न-भिन्न हो जाएगी। तो ये रिकमेंडेशन भी kothari aayog ने की है। फिर वो कह रहा है कि kothari aayog में कुल कितने सदस्य थे। <clears throat> देखिए मैंने अभी डिस्कस किया था कि kothari aayog ने कुल 23 संस्तुति की थी और इसमें नंबर ऑफ मेंबर कितने हैं, 17। फिर क्वेश्चन नंबर 5 में कह रहा है कि kothari aayog ने केंद्र की आय का कितना प्रतिशत शिक्षा पर इन्वेस्ट यानी निवेश करने की सिफारिश की। जैसे वर्तमान में देखते हैं कि हमारी जो भारत सरकार है कि जीडीपी का बजट में डिक्लेयर भी होता है कि जीडीपी का कितना परसेंट शिक्षा पर खर्च किया जाएगा। तो इसी तरीके से यहां भी कहा है कि केंद्र सरकार अपनी जो कुल आय है उसका सिक्स परसेंट, सिक्स परसेंट शिक्षा पर निवेश करे। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। किसने प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा व उच्च स्तरीय शिक्षा के विकास की सिफारिश की थी? देखिए अगर हम डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग की बात करते हैं तो उन्होंने विश्वविद्यालय स्तर की शिक्षा की बात की। अगर हम मुदालियर आयोग की बात करते हैं तो माध्यमिक शिक्षा <clears throat> की सिफारिश की। लेकिन ये ऐसे हैं kothari aayog, इन्होंने प्राथमिक शिक्षा को भी, माध्यमिक शिक्षा को भी और विश्वविद्यालय स्तर की जो शिक्षा है तीनों को ध्यान में रखते हुए अपने महत्वपूर्ण सुझाव दिए थे। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7, वह कौन सा आयोग था जिसने सामाजिक बदलावों को ध्यान में रखते हुए अपनी शिक्षा बनाई? तो ऐसा आयोग वो सिर्फ कौन है, kothari aayog.
एट में प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में हो, ये सिफारिश किस आयोग ने की थी? देखिए मैंने अभी डिस्कस किया है, ये भी कौन है? कोठारी आयोग। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है किस स्तर की शिक्षा के लिए कोठारी आयोग ने मौखिक शिक्षा की मौखिक परीक्षा की सिफारिश की थी? तो देखिए मौखिक शिक्षा की सिफारिश भी कोठारी आयोग ने की है। किस सिफारिश की थी? मौखिक शिक्षा की जो सिफारिश कोठारी आयोग ने की वो माध्यमिक शिक्षा के लिए की थी, माध्यमिक शिक्षा। फिर वो कह रहा है कि ब्रिटिश सरकार ने किस एक्ट के द्वारा शिक्षा पर पहली बार एक लाख रुपए खर्च करने की घोषणा की थी? देखिए ये क्वेश्चन यहां से हटके है, चूंकि आपका टीचिंग एप्टीट्यूड स्क्रीनिंग का पेपर है तो एजुकेशन से संबंधित कुछ भी कंटेंट्स आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो एटीन थर्टीन, 1813 का जो एक्ट ब्रिटिश सरकार ने पारित किया था 1813, इसमें यह व्यवस्था थी कि ब्रिटिश सरकार भारतीय शिक्षा के विकास के लिए प्रत्येक वर्ष एक लाख रुपए खर्च करेगी। तो ये 10 क्वेश्चन थे और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जनरली मैं समझता हूं कि इसी लेवल के क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाएंगे। तो ये टॉपिक कंप्लीट होता है। Thank you.